Good morning friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक में गुरुजी में। फ्रेंड्स आज है एक मार्च 2019 और दोस्तों बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट Current affairs के बारे में। फ्रेंड्स जो हमारे चैनल पर नए हैं और दोस्तों हमारे डेली के Current affairs का सॉफ्ट कॉपी चाहते हैं दोस्तों, तो उसके लिए आपको जाना होगा टेलीग्राम पे। अगर दोस्तों आप टेलीग्राम यूज़ नहीं करते हैं तो टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा। ये सेम टू सेम दोस्तों व्हाट्सएप की तरह वर्क करता है। इसके बाद दोस्तों वहाँ पर सर्च करना है आपको टेक में गुरुजी। दोस्तों आपके सामने एक चैनल चैनल शो होगा जिस पे आप क्लिक करके चैनल को ज्वाइन कर लेना है। वहाँ पे आपको दोस्तों डेली पूरे दैनिक जागरण का न्यूज़पेपर मिलेगा दोस्तों सॉफ्ट कॉपी में। इसके अलावा कुछ डेली आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के तैयारी के लिए दोस्तों नए नए पॉइंट्स और नए नए ओवरव्यू वहाँ पे दोस्तों मिलते रहेंगे अपडेटेड। फिर चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट Current affairs के बारे में। दोस्तों कुछ पॉइंट्स हैं जो आपके आज के Current affairs हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो आपके आने वाले कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स लेट ना करते हुए आगे बढ़ते हैं और बता दें दोस्तों जो हमारे चैनल पर नए हैं, वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को SCBRIBE कर दें, notification बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि दोस्तों लेटेस्ट जॉब की कोई इन्फॉर्मेशन होती है या लेटेस्ट कोई अपडेट होता है दोस्तों Current affairs को लेके सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और देखिए पॉइंट नंबर वन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है जो दोस्तों इस प्रकार है। देखिए according to according to Hurun Global Rich List 2019, Reliance Industries chairman Mukesh Ambani has broken into the top 10 richest list globally. Amazon chief Jeff Bezos has stopped this list. अगर दोस्तों हम देखिए यहाँ पे बात करते हैं <clears throat> दुनिया भर के अमीर लोगों की हुरन 2019 सूची के अनुसार, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी दुनिया के 10 सबसे अमीर लोगों की सूची में शामिल हो गए हैं। अमेजन के प्रमुख जेफ बेजोस इस सूची में शीर्ष स्थान पर हैं। दोस्तों जो अमेजन के प्रमुख है, अमेजन के चीफ हैं दोस्तों, सीईओ हैं जो जिसका नाम है जेफ बेजोस, वो दोस्तों इस सूची में शीर्ष स्थान पे हैं। और जो रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन हैं मुकेश अंबानी जी, वो 10 सबसे अमीर लोगों की सूची में शामिल हो गए हैं। अगले फ्रेंड्स पॉइंट की बात करता हूँ। देखिए यहाँ पे अगला फ्रेंड्स पॉइंट आपके सामने देखिए आ चुका है, DRDO successfully test fired indigenously developed quick reach surface to air missiles Q R S A M S from I T R Chandipur of the Odisha coast. D R D O ने डीआरडीओ ने उड़ीसा तट से आई I T R Chandipur से स्वदेशी रूप से विकसित quick reach surface to air missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। तो फ्रेंड्स ये आपका जो है, जो आपकी ये मिसाइल है Q R S M S, ये दोस्तों आपका सरफेस टू एयर मिसाइल है और जिसको दोस्तों इसका परीक्षण किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। कहाँ पर किया गया है दोस्तों? वो चांदीपुर में, जो कि आपका उड़ीसा का तट पर स्थित है। अगले फ्रेंड्स देखिए पॉइंट की बात करता हूँ। पॉइंट नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। As part of the ongoing India Bangladesh defence cooperation, a joint military exercise Sampriti 2019 will be conducted at Tangail, Bangladesh.
From दो March from two March to fifteen March two thousand nineteen, यानी दो मार्च से दो पंद्रह मार्च 2019 तक। Exercise Sampreet 2019 is an important bilateral defence cooperation cooperation endeavour between India and Bangladesh and this will be eighth edition of the exercise. देखिए दोस्तों, ये आपका एक एक्सरसाइज मिलिट्री एक्सरसाइज दोस्तों जो आपका 2 मार्च से लेकर 15 मार्च तक दोस्तों यहाँ पे कराया जा रहा है, जो आपका बांग्लादेश के तंगेल में होगा। और फ्रेंड्स ये इंडिया और बांग्लादेश के बीच में होने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए क्या पॉइंट है, भारत और बांग्लादेश के बीच रक्षा सहयोग के हिस्से के रूप में 2 से 15 मार्च 2019 तक बांग्लादेश के तंगेल में दोनों देशों का संयुक्त सैन्य अभ्यास संप्रीत 2019 संचालित किया जाएगा। यह अभ्यास भारत और बांग्लादेश बीच के महत्वपूर्ण द्विपक्षीय रक्षा सहयोग का प्रयास है। यह आठवां अभ्यास होगा। तो दोस्तों भारत और बांग्लादेश का यह आठवां अभ्यास है। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि आपको पता होगा जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपके नेक्स्ट होने वाले हैं, आगे होने वाले हैं, उन सब में दोस्तों सैन्य अभ्यास के क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है, ये आपका पॉइंट जो बन रहा है, ये आपके एग्जाम्स के में आने के पूरे चांसेस हैं जो आपके नेक्स्ट एग्जाम होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। और दोस्तों जितने भी मैं Current affairs daily करवाता हूँ, सात आठ दस जो भी रहता है उसको नोट डाउन जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स ये आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स आगे देखते हैं अगला पॉइंट क्या है। Prime Minister Narendra Modi unveiled the Bhagavad Gita prepared by ISKCON temple devotees in New Delhi on the occasion of Gita Aradhana Mahotsav. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गीता आराधना महोत्सव के अवसर पर नई दिल्ली में इस्कॉन मंदिर के भक्तों द्वारा तैयार की गई भागवत गीता का अनावरण किया। दोस्तों माना जा रहा है ये गीता का अनावरण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है, सबसे बड़ी भागवत गीता है। और फ्रेंड्स ये वहाँ के इस्कॉन मंदिर, इस्कॉन टेम्पल जो दिल्ली में है, उसी के दोस्तों भक्तों के द्वारा इस भगवत गीता का जो है पूरा पूरा इसको दोस्तों प्रारूप दिया गया है, तैयार किया गया है। और दोस्तों इसका जो अनावरण किया है वो किया है नरेंद्र मोदी जी ने। चलिए फ्रेंड्स अगले पॉइंट्स की बात करता हूँ मैं। तो Muhammadu Muhammadu Buhari has been re elected Nigeria's president. Mohammad Buhari जो है दोस्तों, मोहम्मद मोहम्मदू बुहारी फिर से नाइजीरिया के राष्ट्रपति चुने गए हैं। तो फ्रेंड्स इसके पहले भी यही राष्ट्रपति थे और दोबारा ये चुने गए हैं दोस्तों नाइजीरिया के राष्ट्रपति। तो फ्रेंड्स ये ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपके नेक्स्ट एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। दोस्तों डेली के Current affairs के लिए हमारे चैनल को देखना बिल्कुल कभी ना भूलिएगा। डेली आपको सुबह में मॉर्निंग टाइम में आपको ये अपडेट मिल जाएगी डेली के Current affairs के। और दोस्तों उसमें आपके मुश्किल से दस मिनट जाएंगे, जिसमें आप अगर दस मिनट का लेक्चर डेली लेंगे तो दोस्तों आपको मुझे पता है आपके जो आने वाले एग्जाम्स है उसमें आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिलने वाली है। ईजिली आप Current affairs के क्वेश्चन को प्रिपेयर कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए दोस्तों क्या है ये, KJ KJ Srinivas has been appointed as the next high commissioner of India to Guyana. KJ Srinivas को गुयाना से भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों के जे श्रीनिवास जी जो हैं वो आपके गुयाना में, गुयाना जो है दोस्तों वहाँ पे गुयाना में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में यहाँ पे नियुक्त किए गए हैं दोस्तों। उनका नियुक्ति हुआ है इस उच्चायुक्त के रूप में, जो कि गुयाना में भारत के जो है अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किए गए हैं। अगले फ्रेंड्स पॉइंट की बात करता हूँ। देखिए पॉइंट नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Union skill development minister Dharmendra Pradhan has inaugurated skill Saathi youth conclave in Bhubaneswar Odisha. अगर फ्रेंड्स देखिए बात करता हूँ केंद्रीय कौशल विकास मंत्री, तो फ्रेंड्स ये आपके जो केंद्रीय कौशल विकास मंत्री हैं दोस्तों वो है धर्मेंद्र प्रधान जी। और दोस्तों उन्होंने उड़ीसा के भुवनेश्वर में कौशल युवा साथी युवा सम्मेलन का उद्घाटन किया है। अब दोस्तों अगर यहाँ पे उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा के जो कैपिटल दोस्तों वह है भुवनेश्वर, और दोस्तों वहाँ के जो सीएम है पटनायक जी। इसके अलावा दोस्तों गवर्नर कौन है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, जल्दी से दोस्तों कमेंट कीजिएगा कि उड़ीसा के इस समय गवर्नर कौन है। और फ्रेंड्स देखिए कौशल साथी युवा सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है, किया है जिस, जिसको किया है धर्मेंद्र प्रधान जी, जो कि आपके कौशल केंद्रीय कौशल विकास मंत्री हैं। तो देखिए देखिए एक पॉइंट से यहाँ पे कितने आपके क्वेश्चन तैयार हो जाते हैं आप समझ लीजिए यहाँ पे, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगले फ्रेंड्स पॉइंट की बात करता हूँ। देखिए twentieth meeting of India Italy joint commission for economic cooperation JCEC was held in New Delhi. अगर फ्रेंड्स देखिए बात करता हूँ यहाँ पे भारत इटली संयुक्त आर्थिक सहयोग आयोग जे सी आई जे सी ई सी, यानी दोस्तों यहाँ पे देखिए joint commission for economic cooperation, उसकी दोस्तों बीसवीं बैठक जो है वो नई दिल्ली में आयोजित की गई है। दोस्तों जो जितनी भी बड़े बैठक होते हैं, बड़ी समिट्स होती हैं, वो सब आपका मैक्सिमम दिल्ली में ही ऑर्गेनाइज करवाई जाती हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इसी तरह से ये भी आपका भारत और इटली का जो संयुक्त आर्थिक सहयोग आयोग था उसकी दोस्तों जो बीसवीं बैठक करवाई गई है वो आपका नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। अगले देखिए फ्रेंड्स पॉइंट की बात करता हूँ, पॉइंट नंबर नाइन है, health minister JP Nadda has inaugurated the fourth global digital health partnership summit in New Delhi. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखिए स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए आपका पहला पॉइंट क्या तैयार दोस्तों हो जाएगा वो कि स्वास्थ्य मंत्री जो इस समय दोस्तों हैं वो हैं जेपी नड्डा जी। और दोस्तों उन्होंने नई दिल्ली में चौथे वैश्विक डिजिटल स्वास्थ्य भागीदारी शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है। तो दोस्तों यहाँ पे फोर्थ, फोर्थ जो आपका होने वाला है digital health partnership summit in New Delhi. मैं दोस्तों अभी देखिए आपको पहले ही बताया कि जितने भी इस तरह से समिट्स होते हैं बड़े लेवल के वो सब आपके नई दिल्ली में ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं। तो देखिए इसी तरह दोस्तों यहाँ पे चौथा वैश्विक डिजिटल स्वास्थ्य भागीदारी शिखर, यानी दोस्तों आपका जो fourth global digital health partnership summit था वो दिल्ली में दोस्तों यहाँ पे देखिए नई दिल्ली में इसका दोस्तों उद्घाटन किया गया है। दोस्तों ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। और दोस्तों जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं वो हैं जेपी नड्डा जी। तो दोस्तों ये आपका आज का लास्ट पॉइंट था आज के इंपॉर्टेंट Current affairs का।
तो आशा करते हैं फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कीजिएगा और जहाँ जहाँ शेयर कीजिएगा अपनी सभी फ्रेंडों के फ्रेंडों के पास, ताकि सभी लोग दोस्तों इस इंपॉर्टेंट Current affairs का दोस्तों पढ़ सके और जो है इसको नोट डाउन कर सके, ताकि उनको आने वाले एग्जाम के लिए कोई प्रॉब्लम ना हो। और दोस्तों आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो को पसंद तो आ ही गई होगी, तो एक लाइक दोस्तों बनता है, लाइक जरूर कीजिएगा। और दोस्तों हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं, वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो daily updates पाने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे दोस्तों नए अपडेट नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।